स्कूलों के फीस वसूली को लेकर कॉंग्रेसियों ने परदेशी पुरा चुराहे पर बीते दिनों आमजन के बीच हस्ताक्षर अभ्यान चलाया जहां बड़ी संख्या में लोगों ने सरकार की नीती के खिलाफ हस्ताक्षर किये हैं वो फीस माफ करने कीम मांग उठाई कॉंग्रेस नेताव चिंटू चौक से समर्थक धरमेंद्र मौरे ने बताया कि परदेशी पुरा चुराहे पर सोमवार को हस्ताक्षर अभ्यान स्कूलों के फीस माफी को लेकर किया गया जहां करें पाँच हजार से अधिक लोगों ने हस्ताक्षर कर स्कूल फीस की माफी करने की मांग मद्रदेश की शिवरत सरका से की है आपको बताना चाहेंगे कि शहर के विधानसवा शेत्र कर्रामांग दो में 18 वोडो में हस्ताक्षर अभ्यान चुला गया था जहां कई स्थानों पर पुलस अपने अभ्यान को बंद करवा दिया वह चिंटू चौक से सहित कई कॉंग्रेसियों पर मुकदमे दर्श करवा दिये गए हैं अब लेटाप आता 40 रुपे का लेटाप लेंगे तो उसकी पढ़ाई और उसके बाद में वह बुक भी खरीदो यहने सब तरीके से बच्चे के पालकों के पर ही बोज बढ़ना है इस तरीके का हम लोग चाहते हैं कि सरकार क्या उठाएट इसकोल हम लोग चाहते हैं इसकूल का भी मेंटेनेस रेता है यां बी जमसे लेकिन हम पर से अधिन्स के नाम पर फिस ले सकते वो ठीक है तो हमको छूड़ दी जाए फूल सिंग क्वाल प्लाक अध्यक इंदोर शहर कंग्रेश कमें जो हमारा अंदल हो संत्यु पुरुक तरीके से था विजान सब्सक्राइब और आगे अगर सरकार अगर नहीं मानी तो यह अंदलन पूरे शहर म सब्सक्राइब करा जाएगा और मनीजमेंट वाल मनलम अध्यक वाक्तरमांग दो में भाई चिंटु चोक से और राजी भदोरिया के नेत्रत्र में वा छेत्रक्रमांग दो में अठरा जगों इसकुल फीस माप करने के लिए अंदोलन किया गया है अस्ताक्षर अभियान कर सब्सक्राइब करें और हम लोग अस्ताक्षर करके ऊपर पहुचाएंगे माननी मुख्य मंत्री जी के कने और पास चजार करीब अस्ताक्षर हुए है धर्मेन मौर्य पूर उपाद्यक्ष सहर कांग्रेश इंदोर सेस्थ शर्मक रिपोर्ट